Hlw friends, तो आज हम बहुत ज़्यादा ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक आपकी हाईड्रोजन स्पेक्ट्रम देखने वाले हैं, ठीक है। तो उसमें कौन-कौन सी श्रेणियाँ पाई जाती हैं, उनकी तरंगदैर्ध्य कैसे निकाली जाती है, सब बहुत ज़्यादा ही आसानी से हम देखने वाले हैं, ठीक है। देख सकते हो लाइमन, बामर, पासन, ब्रैकेट, फुंड सारी श्रेणियाँ बनी हुई हैं, तो बहुत ज़्यादा आसानी से इसे देखेंगे, ठीक है। तो प्लीज़ वीडियो को स्किप ना कीजिएगा और वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। तो देखो पहले इसकी थोड़ी थ्योरी पढ़ते हैं जिससे कि आसान हो जाए टॉपिक आपके लिए। तो पहले बात करते हैं परमाणुओं की प्रकाशीय स्पेक्ट्रम की, फिर बात करेंगे हाईड्रोजन स्पेक्ट्रम की, ठीक है। तो देखो परमाणुओं की प्रकाशीय स्पेक्ट्रम की बात करें, जिसे ऑप्टिकल स्पेक्ट्रम ऑफ एटम्स कहते हैं, तो कहा गया जब किसी तत्व एलिमेंट को गैस या वाष्प, मतलब जब किसी तत्व की, मान लो कोई तत्व हमने लिया, हाइड्रोजन ले लिया, उसकी गैस या वाष्प को विद्युत आर्क पर उच्च ताप पर गर्म की जाती है, मतलब विद्युत आर्क पर, मतलब उस पर विद्युत पर वो उच्च ताप पर गर्म की जाती है, या निम्न दाब पर गैस का, गैस में क्या होता है, विद्युत विसर्जन कराया जाए, मतलब उस पर विद्युत प्रवाहित की जाए तो क्या होता है, तो निश्चित आवृत्ति की प्रकाश किरणें उत्सर्जित होती। देखो कहा गया जब किसी तत्व एलिमेंट की गैस या वाष्प विद्युत आर्क पर, मतलब कि कोई तत्व आपको लेना, उसकी गैस या वाष्प को विद्युत आर्क पर, अर्थात उस पर विद्युत प्रवाहित की जाए, किस पर, उच्च ताप पर, ठीक है, या निम्न दाब पर गैस में विद्युत विसर्जन प्रवाहित किया जाता है, तो क्या होता है, आपको कुछ आवृत्ति, मतलब निश्चित आवृत्ति की प्रकाश किरणें मिलती हैं, ठीक है। तो ये देख सकते हो आप, ये निश्चित आवृत्ति की आपको सारी श्रेणियां मिलती है इसी प्रकार, ठीक है, जिनका स्पेक्ट्रोस्कोप होता है, जिसके द्वारा विभेदन करने पर तत्व का प्रकाशीय स्पेक्ट्रम प्राप्त होता है। मतलब ये जो आपको निश्चित आवृत्ति की किरणें मिल रही हैं, उनका क्या करते हैं, स्पेक्ट्रोस्कोप द्वारा विभेदन करने पर क्या प्राप्त होता है, प्रकाशीय स्पेक्ट्रम प्राप्त होता है। और इसमें हम बात किसकी करेंगे, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की। तो कहा गया हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम में निश्चित आवृत्ति की रेखाओं की श्रेणियां होती हैं। तो इन श्रेणियों को हम देखेंगे, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की जो श्रेणियां हैं। देखो कहा गया तत्वों में सबसे सरल तत्व हाइड्रोजन, क्योंकि इसका परमाणु क्रमांक भी एक होता है और परमाणु भार भी एक होता है, वन एच वन होता है। तो तत्वों में सबसे सरल तत्व भैया कौन है, हाइड्रोजन है। कि हाइड्रोजन के परमाणु स्पेक्ट्रम में रेखाओं की पांच श्रेणियां होती हैं। आप कहा गया जो हाइड्रोजन है उसमें कितनी श्रेणियां होती हैं, पांच श्रेणियां होती हैं, ठीक है। कहा गया तत्वों में सबसे सरल तत्व हाइड्रोजन के परमाणु स्पेक्ट्रम में रेखाओं की पांच श्रेणियां होती हैं। तो देखो कौन कौन सी श्रेणी हो सकती है। पहली नंबर की श्रेणी जो है वो है लाइमन श्रेणी, दूसरी नंबर की श्रेणी जो है बामर श्रेणी, तीसरी नंबर की श्रेणी जो है वो होती है पाश्चन श्रेणी, स्पेक्ट्रम में जो पाई जाती है रेखाएं, ठीक है। चौथी नंबर की श्रेणी जो होती है उसे कहते हैं ब्रैकेट श्रेणी, और पांचवी नंबर की श्रेणी को कहते हैं फुंड श्रेणी, ठीक है। आप बात करें ये श्रेणियां पाई कहाँ कहाँ जाती है, कौन से भाग में पाई जाती है, तो लाइमन श्रेणी जो होती है पराबैंगनी भाग में पाई जाती है। बामर श्रेणी की बात करें कहाँ पाई जाती है, तो वो दृश्य भाग में पाई जाती है। पाश्चन श्रेणी की बात करें तो वह अवरक्त भाग में, और ब्रैकेट तथा फुंड श्रेणी भी आपकी अवरक्त भाग पर ही पाई जाती है, ठीक है। तो ये बात हो गई लाइमन श्रेणी कहाँ पाई जाती है, पराबैंगनी भाग में, बामर श्रेणी दृश्य भाग में, पाश्चन श्रेणी अवरक्त भाग में, ब्रैकेट श्रेणी अवरक्त भाग में, और फुंड श्रेणी भी अवरक्त भाग में ही पाई जाती है, ठीक है। तो ये बात हो गई।
आप देखो इसे आसानी देखते हैं, ठीक है। आप देखो ये आपको दिख रही है, ये आपको सारी रेखाएं दिख रही हैं। देखो एन बराबर टू, एन बराबर वन हो गया आपका, एन बराबर थ्री, मतलब एन आपकी संख्या है, एक पहली रेखा, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठवीं, इसी प्रकार आपका कहाँ तक, अनंत तक, इनफाइनाइट तक हो जाएगा, ठीक है। तो देख सकते हो ये पहली श्रेणी जो पहले नंबर वाली रेखा है, इस पर कौन सी श्रेणी पाई गई, लाइमन श्रेणी, ठीक है। देख सकते हो मतलब ये उच्च, ये पहले दूसरे ऊर्जा स्तर से पहले वाले में, ये तीसरे से, ठीक है, इसी प्रकार चौथे से आपका है, फिर पांचवें से हो गया, छठवें से हो गया, ठीक है, इसी प्रकार। और इसी प्रकार आपका बामर में भी, बामर कहाँ पाई जाती है, दूसरे नंबर में, इसमें एन बराबर क्या होता है, दो। देख सकते हो यहाँ पर से आई, फिर यहाँ पर से रेखा आई, फिर इसके बाद यहाँ पर से, ठीक है, तो इस प्रकार से होता है। अभी आपको इस फॉर्मूले से भी आसानी से समझेंगे हम, ठीक है। तो आप देख सकते हो इसी प्रकार पाश्चन श्रेणी में होता है, इसमें एन बराबर तीन होता है, ब्रैकेट श्रेणी में एन बराबर चार होता है और फुंड श्रेणी में एन बराबर पाँच होता है। तो ये बात हो गई। आप देखो इसे और देखते हैं, कह रहा लाइमन श्रेणी पराबैंगनी भाग में पाई जाती है, इसमें एन वन का मान जो होता है वन होता है, एन टू का मान two three four dot dot infinite तक, मतलब कि जिस कक्षा की बात हो, जिस ऊर्जा स्तर की बात हो, ठीक है। तो देख सकते हो इसका फॉर्मूला इसके पहले वाले वीडियो में हम देख चुके हैं कि जो इसमें ऊर्जा निकाली थी, ठीक है, उस तो one upon lambda equal to क्या होता है, आर कोश में वन अपॉन एन वन के square minus one upon N two के स्क्वायर, ठीक है। तो आप प्लेलिस्ट पे जाके देख सकते हो class 11 chemistry का जो एटॉमिक स्ट्रक्चर है चैप्टर, ठीक है, तो प्लेलिस्ट पे पड़ा है ये वीडियो, तो आप जाके देख सकते हो। इस फार्मूले को हमने निकलवाना आपको सिखाया था, ठीक है, कैसे निकालते इसे। तो देखो फॉर्मूला आप याद रख सकते हो, one one upon lambda equal to R कोश में one upon N one square minus one upon N two square. तो यही बात कही गई कि पराबैंगनी श्रेणी के लिए एन वन का मान क्या होता है वन, क्योंकि ये पहले नंबर की रेखा में पाई जाती है। और जो आपका बात करें किसकी, बामर श्रेणी की, तो इसमें एन वन का मान होता है टू, पाश्चन श्रेणी में एन वन का मान थ्री और ब्रैकेट श्रेणी पे एन वन का मान होता है चार और फुंड श्रेणी में एन वन का मान पाँच। अगर एक में पाई जाएगी तो एन टू का मान एक से ज़्यादा में, तो दो तीन चार डॉट डॉट इनफाइनाइट तक, ठीक है। अगर बामर की बात करें दो में पाई गई तो दो के बाद तीन चार पाँच डॉट डॉट इनफाइनाइट। इसी प्रकार पाश्चन में तीन के बाद चार पाँच छः, तो उसके मान होंगे एन टू के, ठीक है। आपको बताया जाएगा किस नंबर की रेखा पे, ठीक है, जैसे कि आपको, ठीक है, देख सकते हो फॉर्मूला वन। अगर लाइमन श्रेणी की बात करें, लाइमन श्रेणी की प्रथम रेखा की, तो आपको पता है एन वन का मान क्या हो जाएगा वन, प्रथम रेखा की बात हो रही तो एन टू का मान क्या हो जाएगा टू, ठीक है। तो देख सकते हो एन वन की जगह हमने रखा वन और एन टू की जगह भैया क्या रख दिया, टू रख दिया। तो इसकी तरंगदैर्ध्य कैसे निकालेंगे, तो one upon lambda equal to R, जब इसे सॉल्व करेंगे तो, तो कितना आ जाएगा आर इंटू, जब इसे सॉल्व करेंगे तो तीन अपॉन तीन बटे चार आ जाएगा। जब इसे आप यहाँ वन अपॉन लैम्डा की वैल्यू निकली, जब इसे उल्टा कर दोगे तो लैम्डा की वैल्यू निकलेगी, तो लैम्डा की क्या निकलेगी जाके चार बटा तीन आर, ठीक है, मतलब कि चार बटा तीन इंटू वन बाई are लिख सकते हो, या चार बटा तीन आपका यहाँ पे नीचे आर हो गया, ठीक है। तो ये बात हो गई, चार बटा तीन आर हो गया, ठीक है। देख सकते हो लैम्डा इक्वल टू चार बटा तीन आर. अब यहाँ पे आप आर की वैल्यू रखोगे one point zero nine seven into ten की पावर सेवन मीटर इनवर्स, तो जो लैम्डा की वैल्यू आएगी वो आ जाएगी बारह सौ सोलह एंगस्ट्रॉम। तो लाइमन श्रेणी की देखिए आपने तरंगदैर्ध्य कितनी आ गई, बारह सौ सोलह एंगस्ट्रॉम, ठीक है। इसी प्रकार से आप बामर की भी निकाल सकते हो, पासन, ब्रैकेट, फुंड, आप किसी की भी निकाल सकते हो। ये इसकी जो होती है ये आपकी अधिकतम तरंगदैर्ध्य होती है। अगर न्यूनतम की बात की जाए तो एन वन का मान आपको इनफाइनाइट अधिक, सॉरी कह सकते हो अनंत रखना पड़ेगा। तो अनंत रखोगे तो उसमें जब लैम्डा का मान आएगा वो आएगा आपका शायद नौ सौ बारह एंगस्ट्रॉम आता है, ठीक है। तो देख लेना आप करके एन वन का मान इनफाइनाइट, ठीक है। जब आप अधिकतम की बात की जाए तो लैम्डा मतलब एन वन की मान आपका ये लाइमन से वन रखना है और एन टू का मान टू थ्री फोर जिस कक्षा की कहा जाए, ठीक है। तो इस प्रकार आप किसी भी श्रेणी की निकाल सकते हो। तो देख सकते हो कितना आसान था तरंगदैर्ध्य निकालना भी, ठीक है। आपने देख ली सारी श्रेणियाँ कौन कौन सी होती है, लाइमन, बामर, पासन, ब्रैकेट, फुंड, ठीक है। तो ये था हाईड्रोजन स्पेक्ट्रम, ठीक है। तो भाई हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम ये था। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। Okay, thanks for watching this video.